प्रेस दे बेल आइकन ओन दे यूट्यूब अब और नेवर मिस अनादर अपदेट नमस्कार पिछी विजार्थियो स्वागत आपका वीकेर्स फिजिक्स अकैडवी में आज हम कक्षा 10 का लेक्चर नमबर 11 लेक्चर नमबर 11 चैप्टर है अपना इलेक्टरिक करन्ट विदुद धारा और टोपिक अपना विदुद सकती पावर क्या होती है इससे पिछे वाड़े चेप्टर में हमने पढ़ा था कि उसमिये परभाव क्या होता है विदुधारा का और उसके अंदर हमने पढ़ा था H बराबर VIT और फिर ओम के नियम से इसको हमने परतिरोध के अंदर भी व्यक्त किया था तो आप देखते हैं कि सक्ति क्या होती है विदुध सक्ति का अंदर है किसी परिपत के अंदर और वैसी सक्ति है वो किसी वी वस्तू के पास अबजेक्ट के पास होती है नोर्मल सक्ति किसे कहते हैं कि समय के साब एक से कोई वस्तू कोई अबजेक्ट कोई व्यक्ति जितना का यह करता है उसे उसकी सक्ति से प्रवासित किया जाता है लेकिन हम यहां पर विदुत सक्ति की बात कर रहे हैं यानि कि हमारे पास यहां पर परिपत होगा तो हम यह कह सकते हैं कि सक्ति क्या होती है जरे पहले समय में किया गया कार्ये सक्ति के तुल्य होता है या उसे सक्ति कहते हैं कि एकांग समय में किया गया कार्ये सक्ति के तुल्य होता है कब जब उसमें क्या की जाए धारा परवाहित की जाए तो सीधा फॉर्मिला होता है सक्ती स्क्ति का सक्ति बराबर आ कारू यह कारिये बटे समय सक्ति को पीसे लिनौट करते हैं बड़े पी से कारिये को को W से और समय को करते हैं T से तो पी बराबर के आया W बटे टी यह क्या है सक्थी कहलाती है अब हमने पिछली वीडियो में देखा था जो उसमा उज्जा है जिसको डवलू के बराबर लेते हैं वह आती है वी आइटी तो अगर मैं यहां पर डबलू की जिगर रहूं वी आई टी अपॉन टी तो टी से टी क्रोस हो जाएगा पी बराबर के आएगा वी आई यानि यह भी सक्ति है लेकिन यह कब है वोल्टेज और दारा के पुदों में है यानि वोल्टेज और विवांतर और दारा का गुणंद बढ़ाएंगे अब हम इसको क्या कर सकते हैं पर्चिरोग के पदों में और बढ़ा सकते हैं ओम का लियाद करो क्या था वी स्वानुपाति आई वी बराबर आ रहाई और यहां से देखें आप वी किस के वैल्यू रखूं मैं आर आई तो यह वाड़ी यहां रखूंगा त तो तीन फॉर्मली होगे अपने हैं सकती के कि अब देखिं मात्रक डिया मातकर के बात करें तो मात्रक है काँलिय का मातर किया होता है जूल होता है का गवातर क्योंत विए से लिखा जाता है स्वासरस के अचन है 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 Chao Chou whenever मात्रान होता है सकत्य का मात्र होता है इस जूलबटे सेकिंड को भाट वाट से भी लिखा जाता है मात्र क्या है वाट यह यह वाट है इसके ब Parl ृत Кर्श हम करेंगे उस से पहले देखें कि इस पॉर्मले से सकति का सब्सक्राइब यहां से आएगा शक्ति बराबर वी यहां पर व्यांतर राइगा अब देखो कि जो अपना सक्टी का मातर आया वाट बराबर क्या है इसको किस प्रकार दिखेंगे बटे Second के बराबर होता है Вाट और दूसरा मातर क्या आया मातर बराबर एंटो अम्पियर यह अद अब यह जो वा में करते हैं जैसे कीलो में मैंने रिपता था आपको पहले वीडियो में कितने होते हैं कि तीन होते हैं में इसे बहुते हैं किलो इसके ग्राम लगेगा तो किलो ग्राम हो जाएगा तो किलो मीटर बन जाएगा तो अगर याव कि तने मर्म हो जाएगे दसकी तीने वार्ट हो जाएंगे एक है कि यह वाक अधार बराबर कितने अध्य कितनी और यह एक थैरे जाएंगे में चिटनोट करते हैं दसकी छैवाट इसी तरह से एक बहुत ही इंपोर्टेट अपने पास एक और होता है जिसे कहते हैं अस्वय सक्ति अस्वय सक्ति यह भी मात्रक है एक अस्वय सक्ति में 746 वाट होते हैं यह आपको याद रखना है प्रिक्षा में पूछा जाता है एक अस्वय सक्ति वराबर कितने वाट होते हैं 746 वाट जिस प्रकार से किलो वाट में दसकी तीन वाट होते हैं यह विवारिक है बढाया हु 746 वाट की मराबर होता है जैसा अपने विवारिक जियूर में आप चरी सोस-पावर का कर सकती है तो इतने से उनकी भुणा के बाद उनकी पावर जो काम करने की वो क्या जादा है यानि जिस ट्रेक्टर का जिस मशीन का और जादा होगा उसके काम करने की जो समता है वो भी क्या होती है जादा होती है अब अगर हम बात करें कि हम यहां से एक वाट की प्रिवासा कैसे दे सकते हैं एक वाट एक वाट क अबोल्ट इसके मानतर होता है विबानतर का यदी परिपथ में इसको प्रिवासा कैसे नहीं कि यदि परिपथ में एक एमपियर धारा प्रवाहित करने पर उत्पन विबानतर एक वोल्ट हो तो सकती कितनी हो जाएगी एक वाट हो जाएगी किसा नियों मुंक्राइश की परिवासा दे सकते हैं को यहोगा सकती अब देो अपने से एक प्रॉल होगी जैते हैं मुख्य प्रॉल मसक्र आसा पी ब्राबर डबलू अपॉल्ट टी चाह यह थे सक्ते में आपको बता दी अब डबलू प्राबर अपने उसमीं ऊप पणके बारे नहीं वशता है अश्पने झो का जानी कीदिन यहां से आप देखें कि है क्या है इसे क्या हो गया विदूत सक्ती और सक्ती और उसमी है उर्जा यहां पिसे विदूत उर्जा भी कह सकते हैं यहां पर समय विदोत उर्जा का मात्रक हो जाएगा यानि कि विधुत उर्जा बराबर क्या हो जाएगा वाट इंटो सेकेंड यह हो जाएगा विधुत उर्जा का मात्रक अब इसके अंदर विधुत उर्जा क्या होगी जो अपने परिपत में खर्त होती है जो अपने गेलू इसको एक इंदर योगत ओर और घंटा के सब्सक्राइध unit एक unit के वराबर होता है कि एक युनिट के वराबर होता है एक टालिया किенд सब्सक्राइब निक्षाब आथा है कि एतने unit हमने खरची है तो एक unit क से लूए गंटा गंटा जैसे किलो ऑट है ढंक ऐतना होता है कि इस दस 9 10rokいたूट इंटिफ में समय में बदलना पढ़े अपर था था तो नटिफ्लत करें दो किसा बराबर होता है उर्जा को चूला होता है तो एक किलो वार्ट घंटा वराबर क्या एगा दसकी तीन यहां पिए पहले मैंने दसकी दो तो यह बन गाएंगी जूल यह इसे पॉइंट में दिखा जाता है तो यह होगा तीन पॉइंट चाहें टो दसकी चैसे जूल इस परकार से यह किलो वार्ट घंटा में इतने उर्जा के बराबर होती है अब यदि अपने को गेलू परिपत में सकती बताने कितनी सकती खर्च हुई है तो इसके अंदर हम क्या करते हैं जो अपना फोर्मुला होता है उसमें हम अजार का भाग दे रही अपने को जो खर्च हुई विदोत उर्जा है उसको यूनिट के अंदर क्या आप करना हो तो हम क्या करते हैं वे उर्जा वे यानि खर्च हुई विदोत उर्जा बराबर य हैं हजार का भाग देंगे जैसे अपने इसको निमेरिकल में करूंगा आपको तो और अच्छे समझ में आ जाएगा कि किस प्रकार से अपने को लेना होता है वाट यानि जैसे कोई भी अपने बास जैसे गरों में उपकर्ण होते हैं जैसे बल्लब की बात करें उसके चल रहा है यह सब आते अंदर आएंगी तो विद्व उर्जा को खर्च जो अपने बताना उताना होता है मातरी जूर सैकेंड में होता है जब सकती है तो यहां पर दिया जा गांच्छे उसकी सकती बल्ला प्य पंखें कितने गंटें जलता है इस प्रकार से हजार का बाग लेके हम उसमें खर्टोई उर्जा कमानिया पर करते हैं